Hello students, welcome to my YouTube channel Sushma Raj Gupta. हम लोग कर रहे हैं Principles Of Financial Accounts, जिसमें हमारा Chapter चल रहा है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का। तो इसमें आज हम करेंगे Final accounts with Adjustments। तो आधी Adjustment हम इस video में करेंगे, आधी जो Adjustments है नेक्स्ट वीडियोस में करेंगे। ठीक है, तो आपने video जो है लास्ट तक देखनी है, सारी Adjustment इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है Adjustments। सबसे पहले Adjustments होती क्या है? जब हम trading and profit and loss account बनाते हैं तो हमने जो है पूरे साल की जो भी इनकम है और जो एक्सपेंसेस है उनको कंसिडर करना है। किसको? इनकम और एक्सपेंसेस जो भी हमने ड्यूरिंग the year इनकर किए हैं। ठीक है, वेदर पेड और नॉट। कई बार क्या होता है कि जब हम ट्रायल बैलेंस तैयार करने लग जाते हैं तो ट्रायल बैलेंस के टाइम पे कुछ आइटम्स ऐसी होती हैं जो ट्रायल बैलेंस के बनाते टाइम उनको रिकॉर्ड नहीं किया गया, उसके बाद वो ट्रांजैक्शंस अकर होती हैं, तो उन ट्रांजैक्शंस को हम क्या कहते हैं? Adjustments कहते हैं। फिर वो Adjustment हम कहाँ करते हैं? क्या ट्रायल बैलेंस में करते हैं? नहीं, उनको हम ट्रायल बैलेंस में कंसिडर नहीं करते। जब हम Final accounts तैयार करते हैं तो Final accounts में हम उन ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं। ठीक है, जिस तरह ट्रायल बैलेंस में हर एक ट्रांजैक्शन को दो बार रिकॉर्ड किया जाता है, डेबिट साइड और क्रेडिट साइड, उसी तरह इन Adjustments को हम दो जगह रिकॉर्ड करते हैं। ठीक है, किस तरह से रिकॉर्ड करते हैं और कौन-कौन सी आइटम्स है, तो उसमें सबसे पहले आता है क्लोजिंग स्टॉक। ठीक है, ये जो Adjustments मैं आपको बता रही हूँ ये आपको थ्योरी में भी क्वेश्चन आ सकता है और इनसे रिलेटेड प्रैक्टिकल भी आ सकता है। ठीक है, तो सबसे पहले क्लोजिंग स्टॉक होता क्या है? क्लोजिंग स्टॉक का मतलब है unsold stock. Unsold stock, stock है जो कि सेल नहीं हो पाया at the end of the accounting period, उसे हम क्या कहते हैं? क्लोजिंग स्टॉक कहा जाता है। अब इसकी जर्नल एंट्री, जब भी आपने थ्योरी लिखनी है तो इसमें क्या है, क्लोजिंग स्टॉक को अच्छे से डिफाइन करना है। उसके बाद आपने इसकी जर्नल एंट्री डालनी है। ठीक है, जर्नल एंट्री आ गई इसकी stock account debit to trading account, stock account debit to trading account. वैसे भी ये ट्रेडिंग अकाउंट की डेबिट साइड आता है ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक आता है क्रेडिट साइड। पर हम बात जो कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं अनसोल्ड स्टॉक की, क्लोजिंग स्टॉक की, तो ये ट्रेडिंग अकाउंट की क्रेडिट साइड पे आएगा। और इसकी जर्नल एंट्री क्या होगी, stock account debit to trading account.
ठीक है जी। अब इसकी ट्रीटमेंट क्या है, इसकी हमने दो जगह ट्रीटमेंट करनी है, जैसे मैंने आपको पहले बताया। कहाँ कहाँ करनी है, एक तो हमने इसको लेना है ट्रेडिंग अकाउंट। ट्रेडिंग अकाउंट की हम लोग क्या करेंगे, क्रेडिट साइड लेंगे। ठीक है, क्या लिखेंगे, बाय क्लोजिंग स्टॉक। दूसरा हम बैलेंस शीट में एसेट साइड इसको रिकॉर्ड करेंगे। बैलेंस शीट में क्या करेंगे, एसेट साइड इसको रिकॉर्ड करेंगे, क्या लिखेंगे, क्लोजिंग स्टॉक। पॉइंट क्लियर है? तो इस तरह से हमने क्लोजिंग स्टॉक की Adjustment करनी है। सेकंड आ गई हमारी, हाँ जी, सेकंड है आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस वो एक्सपेंसेस है आउटस्टैंडिंग, आउटस्टैंडिंग मतलब which we are to paid. ठीक है, जो इनकर तो हो चुके हैं, which has been incurred but not paid, उनको पे नहीं किया गया, we are to pay these expenses. ठीक है, अब इसकी हम पहले क्या करेंगे, जर्नल एंट्री। तो इसकी जर्नल एंट्री क्या होगी, outstanding expenses account debit, journal entry expenses account debit to outstanding expenses account. Debit करना है हमने एक्सपेंसेस को, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस को हम लोग क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे। तो इसकी ट्रीटमेंट क्या होगी, यहाँ पे मैं कौन से एक्सपेंसेस लूं, अगर मैं लेती हूँ कि सैलरी आउटस्टैंडिंग है, ठीक है, मैंने इस चीज पे इतना जोर क्यों दिया कि सैलरी ले रही हूँ कि कोई और एक्सपेंस ले रही हूँ, इसलिए जोर दिया क्योंकि अगर मैं वेजेस लेती तो उसको ट्रेडिंग में ट्रीट करती, अगर मैंने सैलरी आउटस्टैंडिंग ली है तो मैं इसे पी एंड एल में ट्रीट करूंगी। सैलरी ऑलरेडी हमें दी हुई है फॉर एग्जाम्पल फोर्टी थाउजेंड, ठीक है, there is a outstanding salary, outstanding salary हम लोग ले रहे हैं दैट इज फाइव थाउजेंड, टोटल आ गई फोर्टी फाइव थाउजेंड। अब क्या है, ये जो आउटस्टैंडिंग सैलरी है, ठीक है, एक तो हम लोग इसको पी एंड एल में जो भी पर्टिकुलर एक्सपेंस है उसमें ऐड करेंगे, सैलरी दी है तो सैलरी में ऐड करेंगे, क्योंकि हमने अभी सैलरी पे करनी है, पे करनी है, so it is our liability. तो बैलेंस शीट की लायबिलिटी साइड हम लोग आउटस्टैंडिंग सैलरी लिखेंगे। ठीक है, तो ये आउटस्टैंडिंग सैलरी ही लेनी है, दैट इज फाइव थाउजेंड, ये वाली सैलरी को कंसिडर नहीं करना। पॉइंट समझ के? तो आउटस्टैंडिंग सैलरी एक तो पी एंड एल की डेबिट साइड उस सैलरी में प्लस होगी, दूसरी बैलेंस शीट की लायबिलिटी साइड आएगी।
हाँ जी, थर्ड Adjustment हमारी आ गई, that is of prepaid, prepaid expenses. Prepaid expense, जैसा कि इसके नाम से ही पता चलता है, वो एक्सपेंसेस जो हम ऑलरेडी पे कर चुके हैं। ठीक है, expenses paid in advance is known as prepaid expenses. Point clear है। हमने किसी को एडवांस में सैलरी दे दी, रेंट पे कर दिया या ट्यूशन फीस दे दी, तो वो हमारा एसेट माना जाएगा। ठीक है, जब हमने इसकी जर्नल एंट्री करनी है तो जर्नल एंट्री आएगी prepaid expense account debit, prepaid expense account debit to expense account. ठीक है जी, हमने करना क्या है, प्रीपेड एक्सपेंस को डेबिट करना है। अब प्रीपेड एक्सपेंस को डेबिट करने का मतलब ये हमारा एसेट है। आपने नोट किया कि जो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस है उसको मैंने क्रेडिट किया, क्यों? क्योंकि वो हमारी लायबिलिटी है। तो इसको दो जगह ट्रीट करेंगे, एक तो जैसे प्रीपेड एक्सपेंस है, रेंट ज्यादातर प्रीपेड होता है, जैसे रेंट हमने फोर्टी थाउजेंड पे किया, उसमें से प्रीपेड एडवांस में हमने दे दिया फोर थाउजेंड। ठीक है, एक्चुअल जो रेंट इस साल का है वो थर्टी सिक्स थाउजेंड है, पे हमने फोर्टी किया बट जो फोर थाउजेंड हमने पे किया वो अगले साल का किया, तो यहाँ पे हमने जो पी एंड एल में लेने इस साल के एक्सपेंसेस लेने, सो that's why हम क्या करेंगे, इसको माइनस करेंगे। ठीक है, और बैलेंस शीट में अगर मैं इस साइड लिख रही हूँ लेफ्ट साइड तो वो लाइबिलिटी है, राइट साइड लिख रही हूँ तो एसेट है। ठीक है ना, तो यहाँ पे क्या लिखूंगी मैं, रेंट इन एडवांस कितना पे किया, फोर थाउजेंड। पॉइंट समझ के, तो दो जगह इसकी ट्रीटमेंट होगी, एक तो हमने उस एक्सपेंस में से माइनस करना है, दूसरा हमने एसेट साइड शो करना है। हाँ जी, नेक्स्ट आ गई हमारी अक्रूड इनकम। अक्रूड इनकम वो इनकम जो अराइज हो चुकी है, जो इनकम अराइज हो चुकी है। ठीक है, इनकम हम अर्न कर चुके हैं, income has been earned but not received, but वो रिसीव नहीं हुई, उसे हम क्या कहते हैं, अक्रूड इनकम। पॉइंट क्लियर। अब इसे क्या करेंगे, अक्रूड इनकम को हम डेबिट करेंगे। ठीक है, अक्रूड इनकम भी हमारा एसेट है, इसको डेबिट किया, क्यों किया, क्योंकि ये हमारा एसेट है। एसेट क्यों है, क्योंकि अमाउंट आने वाली है। ठीक है जी, इनकम आने वाली है। पॉइंट क्लियर। तो ट्रीटमेंट कैसे होगी, प्रॉफिट एंड लॉस की, यहाँ पे हम इनकम लिखेंगे। ठीक है, कोई भी इनकम ले लो, कमीशन ले लो। ठीक है, टेन थाउजेंड हमें रिसीव होगी प्लस अक्रूड जो हमें रिसीव होने वाली है।
ठीक है, टू थाउजेंड मैंने अक्रूड इनकम ले ली, टोटल होगी ट्वेल्व थाउजेंड। टेन थाउजेंड वो जो मुझे रिसीव हो गई है, टू थाउजेंड मैंने कमा ली है बट मुझे अभी तक रिसीव नहीं हुई है, but it is a part of the income during the year. Accrued income है तो इसको हम क्या करेंगे, एसेट साइड अक्रूड इनकम करके लिखेंगे। अक्रूड इनकम, अक्रूड कमीशन, हमें पता है ना कि अक्रूड कमीशन है तो कमीशन वर्ड लिखोगे, अक्रूड रेंट है तो रेंट वर्ड लिखोगे। ठीक है जी। अगर आपको थ्योरी का क्वेश्चन आता है, आपने इसको और ज्यादा एक्सप्लेन करना है, ठीक है, यहाँ तक खत्म नहीं करना, इसको आप विद एग्जाम्पल और दे सकते हो। Income received in advance, income जो हमें एडवांस में रिसीव हो चुकी है, इनकम रिसीव्ड इन एडवांस। अब जो इनकम हमें कमाई नहीं है, ठीक है, विच इज नॉट अर्न्ड, ठीक है, बट वो हमें रिसीव होगी। पहले क्या था, इनकम अर्न तो होगी बट रिसीव नहीं हुई। अब क्या है, इनकम नॉट अर्न्ड, कमाई नहीं बट रिसीव होगी है, तो दोनों में डिफरेंस क्लियर है। अब जो चीज मैंने नहीं कमाई है, ठीक है जी, वो मुझे रिसीव हो गई है तो वो कभी भी मुझे वापस करनी पड़ सकती है, तो मैं इसको क्या मानूंगी, मैं इसको लाइबिलिटी मानूंगी, क्योंकि लाइबिलिटी मानना है इसलिए मैंने इसको क्या किया, क्रेडिट किया है। Point clear. अब इसकी ट्रीटमेंट कैसे होगी, जैसे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, इसमें हमें दिया हुआ है बाय रेंट, ठीक है, रेंट मुझे मिला forty thousand, again it is forty thousand, इसमें से कुछ एडवांस मिल गया। अब जो रेंट एडवांस में मिल गया ना, वो इस साल का नहीं अगले साल का, तो उसे हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। Point clear. जो रेंट इन एडवांस है उसे हम क्या करेंगे, रेंट में से माइनस कर देंगे, क्योंकि हमने इसको क्या माना है, लाइबिलिटी माना है। मैं, मैंने बताया आपको लाइबिलिटी क्यों माना है, क्योंकि जो चीज मैंने फॉर एग्जांपल ट्यूशन फीस एक ट्यूटर ने एडवांस में ले ली, अगर वो टीच नहीं कर पाता तो उसे वापस करनी पड़ सकती है अगर उसकी टर्म्स हैं। तो वो हो गया कि जब हम कोई चीज एडवांस में लेते हैं जो अभी हमने अर्न नहीं की है, वो रिटर्नेबल है, लाइबिलिटी है। हाँ जी, नेक्स्ट आ गया हमारा डेप्रिसिएशन। सिक्स्थ पॉइंट है डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन सबसे पहले होती क्या है? Depreciation is the decrease in value of asset. ठीक है, अब एसेट की वैल्यू में क्या होता है, डिक्रीज हो जाता है। जैसे हम एसेट यूज करते जाते हैं तो उसकी वैल्यू डिक्रीज होती है, that is known as depreciation. ठीक है जी, हर एक एसेट डेप्रिशिएट होता है। ज्यादातर हम बात करते हैं यहाँ पे फिक्स्ड एसेट्स की जो कि डिक्रीज होते हैं। फिक्स्ड एसेट्स में आ गया जैसे प्लांट एंड मशीन आ गई, फर्नीचर आ गया, ठीक है जी, वो एसेट जो कि हम यूज करते हैं और जिनकी वैल्यू डिक्रीज होती है। तो डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन जैसे मशीन है हमारे पास फॉर एग्जांपल, ठीक है, फोर्टी थाउजेंड की, उसकी हमने डेप्रिसिएशन कैलकुलेट की है, that is ten percent per annum पूरे साल की। ठीक है, तो फोर्टी थाउजेंड का टेन परसेंट क्या होगा, it will be four thousand. तो डेप्रिसिएशन हम कितनी लेंगे, फोर थाउजेंड रुपीज। ठीक है, तो इसकी जर्नल एंट्री क्या होगी, इसकी जर्नल एंट्री होगी depreciation account debit to machinery account. Depreciation को हम डेबिट करेंगे, मशीनरी को हम क्रेडिट करेंगे। डेप्रिसिएशन को क्यों डेबिट किया, because it is a loss in the value of asset. Loss होगी, एक्सपेंसेस होगी, उसको हम क्या करते हैं, डेबिट करते हैं। मशीन को क्यों क्रेडिट किया, क्योंकि मशीन की वैल्यू पहले से कम होगी, इसलिए उसको क्रेडिट किया with rupees four thousand, not forty thousand. Forty thousand तो एसेट की वैल्यू है। ठीक है, अब इसको शो कैसे करना है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड पे हम लिखेंगे to depreciation on machinery, machinery की डेप्रिसिएशन है दैट इज फोर थाउजेंड। सेकंड कहाँ ट्रीट करना है इसको, बैलेंस शीट में। कैसे ट्रीट करेंगे हम, बैलेंस शीट में हम लोग जैसे मशीनरी लिखेंगे ना एसेट साइड पे, तो मशीनरी हम लिखेंगे फोर्टी थाउजेंड की, इसमें से माइनस कर देंगे डेप्रिसिएशन फोर थाउजेंड, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी थर्टी सिक्स थाउजेंड। पॉइंट क्लियर है? तो इस तरह से हम इसकी ट्रीटमेंट करेंगे। हाँ जी, नेक्स्ट आ गया हमारा seventh adjustment, that is of bad debts. अब बैड डेट्स होते क्या है, सबसे पहले बैड डेट्स, ठीक है, बैड डेट्स का मतलब है वो डेट्स, ठीक है, विच कैन नॉट बी रिकवर्ड, जिनको हम रिकवर नहीं कर सकते, is known as bad debts. ठीक है, दीज आर इरिकवरेबल, ठीक है, loss in the value of assets. तो अगर किसी, हम कह सकते हैं कि थर्टी फर्स्ट मार्च को डेटर्स जो है हमारे पास कितने के हैं, ट्वेंटी थाउजेंड के हैं, और वी एक्सपेक्ट कि there is a bad debts, या हमें एक्चुअल में ही बैड डेट्स दिए हुए हैं फाइव थाउजेंड, तो हम इसकी जर्नल क्या करेंगे, इसकी जर्नल एंट्री होगी bad debts account debit to debtors account.
बैड डेट्स को हमने डेबिट किया because it is in the, uh, loss of value of the assets. ठीक है जी। अब बैड डेट्स कितने ले रहे हैं हम लोग, 5000। बैलेंस शीट में हम लोग इसको शो करेंगे क्योंकि डेटर्स हमारा एसेट है तो डेटर्स तो एसेट साइड आएगा। कितने का, 20,000 का, उसमें से माइनस कर देंगे बैड डेट्स कितने के, 5,000 के, तो लेस करके हमारे पास अमाउंट आ गई 15,000, क्योंकि bad debts loss in the value of assets है, loss in the value of debtors है, तो हम इसमें से माइनस करेंगे। हाँ जी, अगला पॉइंट आ गया, अगली Adjustment है प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स। ठीक है, तो कई बार क्या होता है कि हमें जो एक्चुअल में बैड डेट्स हुए हैं, है ना, एक्चुअल बैड डेट्स तो हमें पता चल गए कि एक्चुअल में इतने बैड डेट्स हुए हैं, इतने लोगों ने हमें पैसे नहीं दिए। ठीक है, during the year for example अगर हमने 50,000 की सेल की है, हमें 30,000 कैश मिल गया, 20,000 के अभी भी डेटर्स पड़े हैं। अब जो 20,000 के डेटर्स हैं, जैसा कि हमने पहले किया, उसमें से बैड डेट्स आ गए। ठीक है, बैड डेट्स आ गए फॉर एग्जाम्पल 5,000। ठीक है जी, ठीक है, रह गए 15,000। अब 15,000 में भी हमें उम्मीद है कि पूरे पैसे नहीं मिलेंगे। ठीक है, ये जो 50,000 है इसमें से कुछ ना कुछ क्या होगा, अ, इसमें से भी रिकवरी पूरी की, अ, उम्मीद नहीं है। तो हम लोग क्या करते हैं, प्रोविजन क्रिएट करते हैं, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स। अब कितना प्रोविजन क्रिएट करें हमें क्या पता है 15,000 में से कितने पैसे आएँगे कितने नहीं आएँगे। तो ये जो प्रोविजन क्रिएट किया जाता है it is based on the previous year performance. पिछले साल क्या हुआ था, पिछले साल ऐसा हुआ था जो पैसे रह गए थे दस को परसेंट रिकवर नहीं हुए थे, बाकी सारे रिकवर हो गए थे। तो it means कि रिकवरी के चांसेस कितने हैं, 13,500। तो ये प्रोविजन क्या है, बैड डेट्स माइनस करने के बाद जो अमाउंट आती है उस पे प्रोविजन क्रिएट किया जाता है, और कितना किया जाता है, it is on the basis of previous year. ठीक है जी, तो इसको हमने शो कहाँ करना है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। जब हमने यहाँ पे लिखा ना to bad debts, bad debts हमने लिखे कितने के, 5,000 के, तो हम लोग क्या करेंगे, इसमें provision for doubtful debts plus कर देंगे 1,500, टोटल आ गया 6,500। ठीक है जी, दूसरा बैलेंस शीट में क्या करेंगे, पहले यही सारा जो मैंने ऊपर लिखा है, पहले हम डेटर्स लिखेंगे 20,000 के, उसमें से बैड डेट्स माइनस कर देंगे, ये किस साइड आएगा, एसेट साइड आएगा। ठीक है, बैड डेट्स फाइव थाउजेंड माइनस कर दिए, रह गया फिफ्टीन थाउजेंड। इसमें से हमने क्या किया, provision for doubtful debts भी माइनस कर दिया, कितना, फिफ्टीन हंड्रेड, तेरह हजार पांच सौ हमारी जो है डेटर्स बच के एक्चुअल अमाउंट जो हमें रिसीव होने वाली है। हाँ जी, नेक्स्ट है provision for discount on debtors. अब डिस्काउंट कहाँ से आ गया, डिस्काउंट क्या है, देखो जैसे डेटर्स है ना, मैंने किसी अलग अलग पर्सन से ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज लेने, बिकॉज मैंने क्या किया, क्रेडिट सेल की है। अब उस पे बैड डेट्स आके पांच हजार के, फिफ्टीन थाउजेंड रिकवरेबल है। अब उसमें से भी लगता है कि पंद्रह सौ रिकवर नहीं होगा, तो कितनी अमाउंट रिकवर होने के चांसेस है, थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। होता है कि जो लोग पैसा देने को तैयार हैं वो थोड़ी लेट देने को तैयार हैं, तो हम उन्हें ऑफर करते हैं कि अगर आप जल्दी पेमेंट करोगे तो हम आपको दो परसेंट जो है डिस्काउंट देंगे। ठीक है, ये provision for discount on debtor जो अमाउंट रिकवरेबल है उस पे कैलकुलेट किया जाता है। ठीक है, अब ये two percent of this is two seventy rupees, तो provision for discount on debtor जो है सारा कुछ माइनस करने के बाद कैलकुलेट किया जाता है। समझ के, डिस्काउंट हम लोग देते हैं डेटर्स को, क्यों देते हैं, so that they can make early payment. ठीक है, तो हर एक बिजनेसमैन को होता है कि अगर कोई पेमेंट रुकी पड़ी है तो वो जल्दी आ जाए, इसके लिए वो ऑफर्स देता है। ऑफर्स में क्या देता है, डिस्काउंट देता है। अब जो डिस्काउंट दिया है या देते हैं हर साल, वो एक तरह का हमारा एक्सपेंस कह लो, लॉस कह लो, तो it will decrease the value of the debtors, तो इसमें से माइनस होगा। ठीक है जी, तो इसकी जर्नल एंट्री क्या होगी, profit and loss account debit, ठीक है, profit and loss account debit to provision for discount on debtors. ठीक है जी, अब इसका प्रोसीजर समझ लो, इसी प्रोसीजर में हमने माइनस करना है। तो जब हमने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाना है ना, तो पहले हमने बैड डेट्स लिखने हैं, ठीक है जी, फाइव थाउजेंड। फिर हमने प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स लिखना है, ठीक है, दैट इज फिफ्टीन हंड्रेड। ठीक, फिर हमने provision for discount on debtors लिखना है, कितना, टू सेवेंटी। तो ये बन गया हमारा सिक्स थाउजेंड सेवन हंड्रेड सेवेंटी। ठीक है, अब एसेट साइड हम लोग इस तरह से ही शो करेंगे जो हमने ऊपर किया है, इसको सेम एज अबव, ठीक है, सेम एज अबव, क्योंकि मैंने वो सारा आपको ऊपर करके दिखा दिया। और इसी सीक्वेंस में जब भी आपको क्वेश्चन आना ना प्रैक्टिकली, तो पहले बैड डेट्स, फिर प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, फिर प्रोविजन फॉर डिस्काउंट। हाँ, अगर आपके पास बैड डेट्स नहीं है तो फिर ट्वेंटी थाउजेंड, फिर सीधा debtors minus provision for doubtful debts minus discount. अगर ये भी नहीं है फिर आप सीधा कर सकते हो। अगर तीनों चीजें दी हैं तो पहले बैड डेट्स होगा, फिर प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, फिर provision for discount on debtors. हाँ जी, नेक्स्ट है provision for discount on creditors. तो जिस तरह से हम लोग डेटर्स को डिस्काउंट देते हैं, जो हमारे क्रेडिटर्स हैं वो हमें डिस्काउंट देते हैं, ठीक है ना। अब जैसे वो हमें कहते हैं कि आप जल्दी पेमेंट करो तो हम आपको क्या करेंगे, डिस्काउंट प्रोवाइड करेंगे। तो वो जो डिस्काउंट ऑन डेटर है वो हमारे लिए एक तरह का एक्सपेंस है, उसे हम डेबिट करेंगे। बट ये जो डिस्काउंट ऑन क्रेडिटर्स है ये हमारे लिए इनकम है, तो इसको हम क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे। किस तरह से, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की क्रेडिट साइड डालेंगे by provision for discount on creditors, ठीक है जी। और जो बैलेंस शीट है उसमें हम लोग इसको क्या करेंगे, बैलेंस शीट में क्रेडिटर्स में से माइनस कर देंगे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल क्रेडिटर्स है हमारे फोर्टी थाउजेंड के, तो हमने प्रोविजन क्रिएट किया फाइव परसेंट, तो फाइव परसेंट इसका आ गया टू थाउजेंड और यहाँ पे आएगा थर्टी एट थाउजेंड, और ये जो टू थाउजेंड है इसे हम क्या करेंगे, इनकम साइड शो करेंगे। बाय आ गया तो इनकम साइड है, ये लेफ्ट हैंड साइड है तो इट मीन्स कि ये लाइबिलिटी है। इसकी जर्नल एंट्री रहेगी, तो जर्नल एंट्री क्या होगी, provision for discount on creditors, ठीक है, provision for discount on creditors account debit to P and L account, ठीक है, it is a two thousand. Point clear. तो इस तरह से हम लोग अभी ट्वेंटी Adjustments हैं, अभी दस ही हुई हैं, तो बाकी की जो दस Adjustments हैं वो हम नेक्स्ट video में करेंगे, ठीक है। आपने वीडियोस को, सब वीडियोस को देखना है, साथ साथ क्वेश्चंस ट्राई करने हैं, उसके बाद मैं प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी करवाऊंगी, ठीक है। video अच्छी लगी video को लाइक करें, चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो जरूर सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा वीडियोस को share करें। हमेशा खुश रहें। Thank you.